नमस्कार साथियों नवरात्री चल रहा है आज चौथा दिन है मैं कन्फ्यूज हूँ कि आपको शुबकाम नायदू या दुख ब्यक्त करूँ कि एक तरफ तो मादूर्गा की पूजा हम लोग कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो जीवित मादूर्गाएं हैं हमारी बच्चिय हमारी बहने उनके उपर अत्याचार हो रहे हैं क्या कसूर था उन लड़कियों का जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे अपने अधिकार के लिए उन्होंने आवाज उठाई उनके आत्मसम्मान पर चोट हुई उनके इज़त के साथ खिलवार हुई और उ पशूर था उनका वो तो अपनी इज़त की लड़ाई लड़ रहे थे जब मोधी सरकार की पुलिस उहां के चांसलर उनको इनसाफ न दे सकी तो उन्होंने वो रास्ता अपनाया गांधी जी के रास्ते पर उन्होंने आंदोलन किया प्रोटेस्ट किया और मोधी जी की पु पुलिस आपके बीजेपी के नेताओं के बच्चे इन बेटीों को मानसम्मान के साथ जीवित रहने देंगे तब ही तो वो पढ़ेंगे आस्चेरियों होता है जो बच्चिया अपने हक के लिए लड़ाई लड़ रही थी अपनी गरिमा की लड़ाई लड़ रही थी आत्म पुलिस से डंडा वरसा है उनके खिलाफ गई और दाओद के बीवी को सुरक्षित मोधी सरकार ने पाकिस्तान रवाना कर दिया आप देखिए यह पहले पहला वार किसान पर हुआ फिर जवान पर हुआ फिर चात्रों पर हुआ फिर बच्चियों पर महिलाओं पर भी वार करते रही मोधी सरकार मोध में आपको एक बात कहना चाहती हूं जितना घूमना है घूम लो और तुकुछ दिन बचे हैं जितना घूमना है घूम लो जनता माफ नहीं करेगी जनता आपको माफ नहीं करेगी